नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे Shivdeep lande के बारे में। एक समय था जब बिहार में बुजुर्गों से लेकर युवाओं के जुबान पर Shivdeep lande का नाम था। हर कोई यह चाहता था कि वह हमारे जिले का पुलिस अधीक्षक बने और यह चाह हो भी क्यों नहीं। Shivdeep lande जहां बिहार में जहां जहां गए उन्होंने क्राइम के ग्राफ को नीचे किया है। बिहार कैडर के दो हज़ार छह बैच के I P S अधिकारी Shivdeep wamanrao lande एक बार फिर से मीडिया की सुर्खियों में है। उन्होंने महाराष्ट्र के high profile Mansukh Hiren murder case की गुत्थी को सुलझाने का दावा किया है। लांडे इस केस को लेकर एक बार फिर से बिहार से लेकर महाराष्ट्र की मीडिया में छाए हुए हैं। आपको बता दें कि Shivdeep lande Maharashtra A T S के डी I जी के तौर पर काम कर रहे हैं। आपको यह भी बता दें कि लांडे कुछ साल पहले बिहार से महाराष्ट्र प्रतिनियुक्ति पर गए थे। पिछले दिनों Shivdeep lande ने सोशल मीडिया पर दावा किया कि उन्होंने हिरेन मर्डर केस की गुत्थी को सुलझा दिया है, जिसके बाद से मीडिया के सुर्खियों में हैं। आपको बता दें कि हाल में ही मुंबई के एक पाउस इलाके में विस्फोटक से भरा वाहन पाया गया था, जिसके कुछ दिनों के बाद मनसुख हिरेन का शव नदी किनारे पाया गया। आपको बता दें कि यह गाड़ी मनसुख हिरेन का ही था, जिसके बाद से महाराष्ट्र की सियासत में भूचाल मच गया है। आइए अब एक नज़र डाल लेते हैं Shivdeep lande के बारे में। Shivdeep lande का जन्म अकोला में हुआ। Shivdeep lande जब नारकोटिक्स डिपार्टमेंट में एस पी के पद पर तैनात थे और उस दौरान उन्होंने नशे के सौदागरों के खिलाफ मुहिम चलाकर कई सफल ऑपरेशन का अंजाम दिया था। इस दौरान करोड़ों का मादक पदार्थ पकड़कर एक रिकॉर्ड भी बनाया था। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा था कि सरकार ने उन्हें महत्वपूर्ण चुनौती दी है और वह पूरी प्रतिबद्धता और ईमानदारी के साथ नए दायित्व का निर्वहन करेंगे। Shivdeep lande जब बिहार की राजधानी पटना के सिटी एस पी बनकर आए तो एस पी रहते हुए भी लांडे ने अपराधियों और काले धंधे में शामिल लोगों के लिए खौफ का पर्याय बन गए थे। लांडे परिवीक्षाधीन अधिकारी के रूप में नक्सल प्रभावित जिले मुंगेर में दो हज़ार दस में करियर की शुरुआत की थी। वह मुंगेर में ही अपर पुलिस अधीक्षक थे। इसके बाद पटना के सिटी एस पी के रूप में उन्होंने राजधानी क्षेत्र में काम किया। पटना में रहते हुए उन्होंने पटना के अपराध के ग्राफ को नीचे कर दिया था। पटना के छात्र छात्राएं उनके फैन हो गए थे। साल दो हज़ार ग्यारह के नवंबर महीने में जब Shivdeep lande को राजधानी पटना से हटाकर अररिया का पुलिस अधीक्षक बनाया गया तो पटना में लोगों ने तबादले का काफ़ी विरोध किया था। युवाओं और छात्रों ने राज्य सरकार के खिलाफ प्रदर्शन भी किए। मनसुख हिरेन की मौत के मामले में ए टी एस ने महाराष्ट्र पुलिस के कांस्टेबल विनायक शिंदे और नरेश धारे के साथ ही एक बुकी को भी गिरफ्तार किया है। हिरेन की मौत के मामले में दो अपराधियों को अदालत में पेश किया गया, जिसके बाद उन्हें तीस मार्च तक ए टी एस की कस्टडी में भेज दिया गया है। इस पूरे मामले को लेकर Shivdeep lande ने फेसबुक पर लिखा है कि अति संवेदनशील मनसुख हिरेन मर्डर केस की गुत्थी सुलझी। मैं अपने पूरे ए टी एस पुलिस फोर्स के सभी साथियों को दिल से सैल्यूट करता हूं, जिन्होंने पिछले कई दिनों से रात दिन एक करके इस केस में न्यायपूर्ण तरीके से परिणाम निकाला। ये केस मेरे पुलिस करियर का अब तक का सबसे जटिल केस में से एक रहा। हालांकि शिवदीप लांडे ने भले ही मौत की गुत्थियां सुलझाने की बात कही हो, लेकिन अभी तक इस पूरी थ्योरी को मीडिया के सामने पेश नहीं किया है, जिसके तहत दो पुलिस वालों की गिरफ्तारी किया गया है। ऐसे में यह देखना दिलचस्प है कि पुलिस कब शिवदीप लांडे की थ्योरी को मीडिया के सामने पेश करती है। मनसुख हिरेन मामले को लेकर शिवदीप लांडे महाराष्ट्र के साथ बिहार में एक बार फिर से सुर्खियों में है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।